जब अशोक महतो कहीं खुट्टा गाड़ देते हैं तो हिलता नहीं। Anant Singh और lalan singh का चुनाव नहीं है, ये अशोक महतो बनाम lalan singh का चुनाव है।
आपके विरोधी हैं, काफ़ी मजबूत नेता के तौर पे जाने जाते हैं।
हर एक बार विरोधी जीता है, इस बार विरोधी हारेगा।
Anant Singh का भी साथ मिल रहा है उनको।
उनको मिल रहा है, वो तो उनका पहचान है कि वो लोग अग्री पिछड़ी हैं, तो हम लोग वो तो पिछड़ी में आते हैं, तो हम लोग अगर पिछड़ी एक हो जाएंगे तो साफ हो जाएंगे।
अशोक महतो जी के आने से बैकवर्ड समाज में जोश काफ़ी बढ़ा हुआ है। जनता जो चाहेगा वही होगा। आप कितना भी तंत्र लगा लीजिए, जनता के सामने सब फेल है। और हमारे नेता ने महागठबंधन और उम्मीदवार देने का जो रणनीति तैयार किया है, उसके हिसाब से munger हमको आसान दिख रहा है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news, मैं हूं योगेश चक्रवर्ती और इस वक्त हम munger संसदीय क्षेत्र के शाहनगर गांव में हैं और इस गांव में आप देख सकते हैं rjd के munger संसदीय क्षेत्र से प्रत्याशी अनीता देवी के समर्थक आए हुए हैं। तमाम विधायक और जो कहा जाता है कि अशोक महतो हैं, उनके दाहिने हाथ कहे जाने वाले pintu mahto भी यहाँ आए हुए हैं। तो हम बात करते हैं पिंटू जी से और समझने की कोशिश करते हैं कि अनीता देवी को जिताने के लिए ये लोग क्या कुछ कर रहे हैं और अनीता देवी की जीत ये कितनी सुनिश्चित मानते हैं। क्या सोच रहा है, क्षेत्र में घूम रहा है इतने दिनों से, क्या है जीत को लेकर कितने आश्वस्त हैं?
हम लोग सौ परसेंट एकदम आश्वस्त हैं कि हम चुनाव निकाल रहे हैं।
कि lalan singh बहुत मजबूत जो है आपके विरोधी हैं, काफ़ी मजबूत नेता के तौर पे जाने जाते हैं।
हर एक बार विरोधी जीता है, इस बार विरोधी हारेगा।
Anant Singh का भी साथ मिल रहा है उनको।
उनको मिल रहा है, वो तो उनका पहचान है कि वो लोग अग्री पिछड़ी हैं, तो हम लोग वो तो पिछड़ी में आते हैं, तो हम लोग अगर पिछड़ी एक हो जाएंगे तो साफ हो जाएंगे।
पिछड़े एक हो जाएंगे। कहा जा रहा है कि अशोक महतो को जब टिकट मिला उसी वक्त से munger की जो लड़ाई है अगड़ों और पिछड़ों में हो गई थी।
जी, तो इस बार है तो हम तो देख रहे हैं कि lalan singh कोई लड़ाई में ही नहीं है, कोई लड़ाई में नहीं। इसका रिजल्ट आप देखिएगा।
सभी
यहाँ जी, यहाँ की जनता का मूड चेंज हो गया है, यहाँ के पिछड़ा समाज का मूवमेंट चेंज है, और बाकी तो तेरह तारीख को ही हम लोग वोट करेंगे, जनता लोग करेंगे munger के, तब पता।
ये बताइए, कुर्मी, कोयरी और दूसरे कुशवाहा समुदाय की जो दूसरी जाति के लोग हैं उनके बारे में आम तौर पे कहा जाता है कि nitish kumar के प्रभाव वाले वोटर हैं, तो क्या उनमें आप लोग घुसपैठ कर पा रहे हैं?
अब वो समय नहीं रहा कि लोग उनको मान रहे हैं।
जनता जागरूक हो गया है और वो समय अब नहीं रहा। अब हम लोग बहुजन को नेता बनाए हैं, अशोक महतो जी को मान लिया है और उनको विजयी करके भेजेंगे।
अनीता देवी जो हैं वो हैं तो ये इसी क्षेत्र की, संसदीय क्षेत्र की, लेकिन यहाँ पढ़ी लिखी नहीं, यहाँ बड़ी नहीं हुई, तो उनके लिए थोड़ा सा अनजान जगह है।
जी नहीं, पढ़ी लिखी है नहीं, कोई भी आप जो भी लोग आगे नेता बने हैं उनका बाल बच्चा कहाँ पढ़ा है पता कर लीजिएगा। ललन बाबू का बेटा कहाँ पढ़ा है, ललन बाबू कहाँ पढ़े हैं, और लोग कहाँ पढ़े हैं, उसका कोई जीवनी नहीं है। यहाँ जन्म यहाँ हुआ है, वो munger की बेटी है, उनको लोग बेटी माने हैं, उनको ज़रूर मत देंगे।
जी जी जी। lalan singh के बारे में कहा जाता है कि lalan singh जो हैं वो लड़ाई इस तरह से लड़ते हैं कि सामने वाले को पता नहीं चल चलता है, तो आप लोग कैसे मतलब उनसे निपट रहे हैं?
ये Anant Singh और lalan singh का चुनाव नहीं है, ये अशोक महतो बनाम lalan singh का चुनाव है। जब अशोक महतो कहीं खुट्टा गाड़ देते हैं तो हिलता नहीं है।
अनीता देवी को महिलाओं के बीच में ऐसे भी कहा जाता है कि nitish kumar के महिलाओं पे भी बहुत पकड़ है, शराबबंदी को लेके, जीविका दीदी को लेकर के और तमाम दूसरे का। तो अनीता देवी खुद एक महिला है, तो महिलाओं के बीच इनकी कितनी पकड़ है?
अगर उतना ही पकड़ रहता तो नब्बे सीट से पैंतालीस सीट पर क्यों आ गए? पकड़ उनका टूट हो रहा है, उनका विकास में बाधा आ रहा है, तो इसलिए उनको अब ऐसा कोई नेता नहीं मानने लगा।
एक बार फिर मैं जानना चाहूँगा कि यहाँ पे जो है ये लड़ाई हो गई है कि अगड़ों की और पिछड़ों की?
जी सही है, हो गया है लड़ाई। तो अगड़ी पिछड़ी की लड़ाई ये है। आप एक चीज़ देख लीजिए, अभी हम जिस रोड से घूमते हुए आ रहे हैं, अगर विकास पुरुष कहलाते तो ये रोड का नौबत आप आए हैं ना, देख रहे हैं ना, आप दिखाइए, मीडिया वाले हैं, आप जहाँ तहाँ फोटो ले ले जाइए और दिखाइए कि ही ललन बाबू का विकास है। इसी के नाम पर नहीं वोट करेंगे जनता। और अगड़ी जाति के यहाँ गांव में जाइए रोड के लिए, देखिए कैसा एकदम चमाचम रोड मिलेगा।
चलिए, हमसे बात करने के लिए आपका शुक्रिया।
जी थैंक यू.
तो ये थे अशोक महतो के खास सहयोगी pintu mahto, जिनका कहना था कि अशोक महतो और अगड़ा और पिछड़ा में यही अंतर है कि अगड़ा के गांव का विकास हो चुका है, जबकि पिछड़ा के गांव का विकास होना अभी भी बाकी है। हमारे साथ पूर्व विधायक फुलेना सिंह जी हैं, इनसे बात करते हैं। अनीता देवी के लिए munger की राह कितना आसान है?
अभी तो जो हम लोग घूम रहे हैं तो हम लोग को लग रहा है कि राह आसान है, क्योंकि लोकतंत्र में जनता ही निर्णायक होता है।
जी जी। हम्म,
पार्टी तो सब अपना अपना रणनीति बनाते हैं, सब अपनी रणनीति के हिसाब से अपना गठबंधन बनाते हैं, उम्मीदवार देते हैं। लेकिन अभी हम जो घूम रहे हैं उसके हिसाब से इस बार हमारा जो महागठबंधन बिहार में है और हमारे नेता ने महागठबंधन और उम्मीदवार देने का जो रणनीति तैयार किया है, उसके हिसाब से munger हमको आसान दिख रहा है।
जी जी। कहा जा रहा है कि laluyadav ने एक ऐसा उम्मीदवार दिया है कि इससे कई क्षेत्रों का जो है वोट प्रभावित हुआ है और इनके बारे में खास करके अशोक महतो के बारे में कहा जा रहा था कि ये जो है इस चुनाव को पलट देंगे। तो आपको लग रहा है कि चुनाव जो पलटाया है, अभी तक नौ सीटों में चुनाव हुआ है?
इसे देखिए, laluyadav ने जो टिकट इस बार दिया है, पूरा बिहार में जिस प्रकार से बांटा गया है, तो जो डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी बने हुए थे, उनका ज़मीन पूरा खिसक गया, वो फॉल्स हो गए। nitish kumar जी जो जिस वोट पर आज तक राज कर रहे थे पंद्रह से सत्रह साल तक, वो सारा वोट टर्नअप होकर के आज हमारे rjd के साथ आ गया है पूरे बिहार में।
जी जी।
अब जो चुनाव हुआ है, आप तो मीडिया से जुड़े हैं, देख रहे हैं, जीत हार का बात कोई नहीं कह सकता है, लेकिन हम कह रहे हैं कि जितना सीट पर मेरा चुनाव हुआ है, हर जगह इतना कस के फाइट है कि न वो कह सकते हैं कि हम गारंटी से जीत सकते हैं और न हम कह सकते हैं गारंटी से जीत सकते हैं। फाइट इस प्रकार का बिहार में हम लोग का है।
जी जी। कहा जा रहा है कि munger की लड़ाई अगर अगड़ों और पिछड़ों के बीच बढ़ती है तो निश्चित तौर पे अशोक महतो की जो पत्नी है अनीता देवी, उनको सफलता मिलेगी। तो अगड़ों और पिछड़ों की लड़ाई हो चुकी है यहाँ?
देखिए, अगरों पिछड़ों की लड़ाई होने का समय अब नहीं है, क्योंकि हर जाति के नेता हैं। उस गठबंधन में भी कुछ नेता हैं जिनका भी वोट है, जैसे रामविलास पासवान जी के बेटे हैं, उनका अलग वोट है, भाजपा है, तेली समाज उनका वोट है, इस प्रकार से बटा हुआ है। तो यह हम नहीं कह सकते हैं कि अगड़ा पिछड़ा का यह लड़ाई नहीं हो सकता है, लेकिन अशोक महतो जी के आने से बैकवर्ड समाज में जोश काफ़ी बढ़ा हुआ है। हमारा तो गठबंधन का जो पहले से वोट है, जो मूल वोट हमारे rjd का है, वो तो हमारा तेजस्वी जहाँ खड़ा कर दी वहाँ खड़ा रहता है। उस वोट में किंतु परंतु नहीं, चाहे उम्मीदवार जाएं या उम्मीदवार नहीं जाएं, नाराज हो जाए लोग, लेकिन वोट के दिन सब बढ़ चढ़ के वोट करते हैं। लेकिन और जो अन्य जाति हैं उन लोगों में काफ़ी जोश है, ये हम लोग को दिख रहा है। हम लोग जहाँ जा रहे हैं सब लोगों में काफ़ी जोश है और इसके सहारे हम लोग को लग रहा है कि munger का रास्ता आसान है।
munger का रास्ता आसान है, लेकिन munger के आप ही जानते हैं बहुत अच्छी तरीके से कि Anant singh एक बाहुबली के तौर पे जाने जाते हैं। कहा जाता है कि उनका अपना प्रभाव है और lalan singh के साथ खड़े हो गए हैं, तो कहीं ना कहीं इसका असर होगा।
Anant Singh का प्रभाव अपने क्षेत्र में है, मोकामा बार। हमने देखा 2019 में Anant Singh भी हमारी पार्टी से उम्मीदवार थे, तो उनका प्रभाव हमने देखा मोकामा और बाढ़ में। उस समय मोकामा बाढ़ में वो अच्छा वोट लाए थे, लेकिन उसके बाद इधर चार विधानसभा में Anant Singh का कहीं कुछ प्रभाव नहीं है।
Anant Singh का दो ही क्षेत्र में प्रभाव है, तो क्या अपनी जाति तक सीमित है या उससे आगे हैं?
नहीं, उधर उस जाति से आगे भी हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
जो सही बात है वो हम कबूल करते हैं, क्योंकि अगला चुनाव में हमने देखा उनको कि वो कांग्रेस से चुनाव लड़के लगभग दोनों विधानसभा में बराबर कर लिए।
तो कैसे कैसे निपटेंगे आप लोग, क्या है कुछ रणनीति बनाए आप लोग उससे?
तो हमारा तो रणनीति जनता है, जनता हमसे आगे आगे है हर जगह। हमारा जनता है और जनता ही निर्णायक होता है लोकतंत्र में। जनता जो चाहेगा वही होगा। आप कितना भी तंत्र लगा लीजिए, जनता के सामने सब फेल है। जनता चाह लेगा तो हम जेल में हैं, दो साल से नॉमिनेशन कर दिए, जनता जेल से हमको जिता देता है। जनता तो मालिक है।
चलिए, हमसे बात करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया।
चलिए, थैंक यू आपको।
तो ये थे पूर्व विधायक फुलेना सिंह, जिनका कहना था कि जनता rjd के साथ है और जनता ही अनीता देवी के लिए वोट मांग रही है। तमीम, तमाम जो समीकरण है वो टूट चुके हैं, अगड़ों और पिछड़ों की बात नहीं है, बल्कि उससे हट कर के जनता अनीता देवी को सहयोग कर रही है। Yogesh Chakraborty, rad news.